हाय दोस्तों, सबको स्वागत है मेरा channel safety for all zero one में। आज हम लोग बात करेंगे fire triangle के बारे में। fire triangle क्या है उसके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पिछले जहाँ देखे थे हम लोग DEFINITION ऑफ फायर का, फायर में देखे थे फायर के लिए तीनों चीज़ होने का ज़रूरी है। एक है fuel, heat एंड oxyzen. ये तीनों चीज़ एक ही जगह पे होना चाहिए, एक ही समय पे होना चाहिए। और ये तीनों के अंदर जब केमिकल रिएक्शन होगा तभी आग पैदा होगा। ये तीनों मान लीजिए तीनों भुज है, ये तीनों भुज को तीन जो है oxyzen, fuel एंड heat, ये तीनों को एक ही जगह पे होना चाहिए केमिकल रिएक्शन के लिए। हाँ, इसी को बोलते हैं fire triangle. आग पैदा होने के लिए ये तीन चीज़ एक ही जगह पे एक ही समय पे होना चाहिए, तभी आग पैदा होगा। इसी को बोलते हैं fire triangle. ये तीनों को बीच केमिकल रिएक्शन होगा तभी आग पैदा होगा। इनमें से कोई एक मान लीजिए एक नहीं है, या oxyzen नहीं है, या fuel नहीं है, या heat नहीं है, ये तीनों में कोई एक नहीं है तो आग नहीं लगेगा। इसके अंदर केमिकल रिएक्शन नहीं होगा तब आग, आग पैदा नहीं होगा। मान मतलब है आग पैदा होने के लिए ये तीनों चीज़ का ज़रूरी है। ये इसी को fire triangle बोलता है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया। अगर समझ में आया तो अपने दोस्त लोगों से शेयर कीजिए, मेरा चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और फ्री में आगे का कोई भी वीडियो पाने के लिए प्लीज़ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए। तो अब तक के लिए thank you.